जय हिंद, नमस्कार। मैं अमन कुमार पांडे आप लोग को bright publication के यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। यदि आप में से कोई भी इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन भी प्रेस कर देंगे। चलिए आज हम लोग आते हैं क्लास सेवन के प्रश्नावली चार पॉइंट चार को कंप्लीट चार पॉइंट चार से जितने भी क्वेश्चन है इसको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं इस वीडियो में। तो ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर एक है कि बताइए कि निम्नलिखित में से किसका होना निश्चित है और किसका होना असंभव है तथा कौन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर एक है कि त्रिभुज बनाने के लिए तीन शीर्ष बनेंगे, ये निश्चित है। ये निश्चित है कि त्रिभुज बनाएँगे तो उनके तीन शीर्ष बनेंगे। दूसरा है कि एक सिक्के को उछालने पर पट आएगा, ये हो भी सकता है, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि चित और पट तो दोनों आने की संभावना रहती है। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, एक सिक्के को उछालने पर चित एवं पट दोनों आएगा, असंभव है, दोनों आएगा असंभव है। ये तो निश्चित बोल रहा है ना कि दोनों आएगा, ये तो होना असंभव है कि दोनों एक साथ तो आएगा नहीं, या तो चित आएगा नहीं तो पत आएगा। चार नंबर क्वेश्चन है कि एक पासे को फेंकने पर सात आएगा, ये भी असंभव है, क्योंकि एक पासे में केवल छह ही होता है, छह अंक ही होता है, तो सात कहाँ से आ जाएगा, ठीक है। कल बादल घिरे रहेंगे, ये आपका हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, इसको हम लोग ले सकते हैं, हो भी सकता है और नहीं भी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। यह मैच भारत जीतेगा, ये निश्चित असंभव है, ये हम केवल अनुमान लगा सकते हैं कि हो भी सकता है, ठीक है ना, कि ये मैच भारत जीत सकता है और नहीं भी जीत सकता है, ठीक है ना। ये हम मैच से पहले अनुमान लगाते हैं, ये फिक्स नहीं करते हैं कि ये मतलब कि मैच जीतिए जाएगा, ठीक है। चलिए अब आते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पे। इसके इसके सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि एक एक पर्ची पर एक से आठ तक के संख्याएँ लिखी हुई है, तो उन्हें एक बॉक्स में रखकर अच्छी प्रकार से मिला दिया जाता है। तो बॉक्स के अंदर से बिना देखे एक पर्ची निकाली जाती है, तो निम्न निम्न की प्रायिकता क्या होगी। संख्या पाँच प्राप्त होना, संख्या पाँच प्राप्त होना, तो संख्या तो एक ही है, पाँच एक ही है, और कितनी है टोटल पर्ची आठ है, तो एक बटा आठ इसका हो जाएगा प्रायिकता। पाँच से छोटी एक संख्या प्राप्त करना, तो पाँच से छोटी कौन हो जाएगा, एक दो तीन चार, ठीक है, तो कितना है तो चार हो जाएगा, तो चार बटा में आठ हो जाएगा। पाँच से छोटी चार गो संख्या है, तो चार बटा आठ हो जाएगा, तो कटा दीजिए, तो इसका प्रायिकता हो जाएगा एक बटा दो। पाँच से बड़ी एक संख्या प्राप्त करना, तो पाँच से बड़ी कौन कौन संख्या है, तो छः सात आठ, तो तीन बटा में आठ हो जाएगा इसका आंसर, इसका प्रायिकता हो जाएगा तीन बटा आठ। क्लियर है, सेकेंड नंबर भी क्वेश्चन समझ में आ गया। तो चलिए अब आते हैं तीन नंबर क्वेश्चन पे।
क्वेश्चन नंबर तीन है कि रानी और शीला, रानी और शीला में कौन पहले गाना गाएगी इसका निर्णय करने के लिए एक सिक्का उछाला जाता है। तो सिक्का के पहले पहले गाने की प्रायिकता क्या होगी? ठीक है, शीला के पहले, शीला के पहले गाने की प्रायिकता क्या होगी? तो एक बटा दो होगी। शीला के पहले गाने की प्रायिकता एक बटा दो होगी, क्योंकि दो है, शीला और रीना है, और एक गा रही है यानी शीला गा रही है तो एक बटा दो है। क्लियर है? ठीक है ना। चलिए अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर, चलिए इसका तो क्वेश्चन नंबर दो ही तक था, तीन ही तक था, जो कि हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। तो इसी के साथ हम लोग का प्रश्नावली चार पॉइंट चार भी कंप्लीट होता है। तो पढ़ाई यदि अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं कि कैसे लग रही है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।